समाधान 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 समाधान। समस्या से उभरना अगर चाहे इंसान, स्वयं के संग सर्व का वो दिल से करे सम्मान। कहता है ये समाधान समाधान समाधान। समस्या से उभरना अगर चाहे इंसान, स्वयं के संग सर्व का वो दिल से करे सम्मान। कहता है ये समाधान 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 समाधान। तनाव मन मुटाव की अगन से स्वयं तू संभल ले, है इसी में शान। दूरिया दरारे मिटाए मन से, जीवन बन जाएगा खुशियों की खान। खुशियों की खान। कहता है ये समाधान समाधान समाधान।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल मित्रों, स्वागत है आप सभी का एक बार पुनः समाधान कार्यक्रम में। मित्रों, एक बहुत ही बड़े सेठ थे, उन्हें एक बार आंखों में तकलीफ हो गई। बहुत सारे डॉक्टर्स को उन्होंने बुलाया, लेकिन कोई भी उनकी आंखों की तकलीफ को दूर नहीं कर पाया। एक डॉक्टर आया बहुत दूर से। अब उसने कहा कि ऐसा है सेठ जी कि आप ना कुछ दिनों तक हरा हरा ही देखिए, यदि आप एक महीने तक सब हरा हरा देखोगे तो आपकी आंखों की जो ये तकलीफ़ है वो दूर हो जाएगी। अब सेठ जी को तो आंखों की तकलीफ़ दूर करनी ही थी। अब उन्होंने अपने पूरे घर को हरे रंग से पुतवा डाला, जो भी चीज़ें थी आसपास की सब में हरा रंग। अब बाहर निकलते थे कहीं तो वहाँ तो हरा रंग था नहीं, तो उन्होंने कोशिश की कि जितना हो सके भले मेरा खर्च हो लेकिन सबको हरा हरा कर दिया जाए। खूब पुताई उताई हुई, खूब खर्च वर्च किया उन्होंने, लेकिन फिर भी संसार तो संसार है, चीज़ें चीज़ें हैं, वो चीज़ें दिख ही जाया करती थीं। एक विद्वान व्यक्ति वहाँ से गुजर रहा था, उसने देखा कि क्या हो रहा है इस नगर में, बहुत सारी हरियाली दिखाई दे रही है। हरियाली यदि पेड़ पौधों की हो तो ज़्यादा अच्छी बात है, लेकिन यहाँ की तो सारी बिल्डिंग ही हरी हरी दिख रही हैं। किसी ने बताया कि यहाँ के सेठ जी को आंखों की एक समस्या थी, उसके कारण किसी डॉक्टर ने सजेस्ट किया है कि ऐसा करो।
अब वो व्यक्ति, वो विद्वान व्यक्ति सेठ जी के पास पहुंचा। उन्होंने कहा कि सेठ जी इतना खर्च क्यों कर रहे हैं आप, हर चीज़ को हरा करने में लगे हुए हैं। आप ऐसा करो कि एक हरा चश्मा पहन लो। जब आप हरा चश्मा पहनोगे तो हर चीज़ें आपको हरी हरी दिखाई देंगी और उससे आपकी आंखों की तकलीफ भी दूर हो जाएगी। सेठ जी को लगा कि अरे कितनी सुंदर और गहरी बात है, ये बात मेरी समझ में क्यों नहीं आई। और उन्होंने एक हरा चश्मा मंगवाया, वो पहन लिया। थोड़े दिनों के बाद उनकी तकलीफ दूर हो गई। मित्रों, है तो एक सुंदर सा प्रसंग, लेकिन बात यही है कि कई बार हम बाहरी चीज़ों को परिवर्तित करने में लगे हुए होते हैं, व्यक्ति को परिवर्तित करने में, समाज को परिवर्तित करने में, संसार बदले ऐसा सोचने में, और उस सोच में ही लग के हम अपने आप को नहीं देख पाते। बहुत ही सहज और सुंदर तरीका ये होता है कि अपने नज़दीक की आँख को, अपने नज़दीक की चीज़ को चेंज कर लिया जाए, या एक ऐसा चश्मा अपने एटीट्यूड का पहन लिया जाए, अपनी सोच को ऐसा सकारात्मक बना लिया जाए, हर चीज़ बाहर की जो आज नेगेटिव दिख रही है वो भी पॉजिटिव होती चली जाती है और हम दुखी नहीं होते, परेशान नहीं होते, लेकिन हर चीज़ का समाधान हमें सरल ही और सहज रूप से दिखाई देने लगता है। तो चलिए इसी सुंदर बात के साथ कि हम भी अब एक सुंदर पॉजिटिविटी का चश्मा पहनेंगे, अच्छाइयों को देखने वाला चश्मा पहनेंगे। इसी सुंदर बात के साथ आज के समाधान की शुरुआत करते हैं। अभिनंदन करते हैं आदरणीय भ्राता जी का। भ्राता जी, बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन है।
शुक्रिया।
ये चश्मा मुझे लगता है सबसे ज़्यादा सहज और सरल है।
ये जो बुराई देखने का चश्मा कईयों ने बनवा लिया है, बनते हैं ऐसे भी चश्मे, उससे मनुष्य स्वयं बहुत दुखी हो गया है और एक सुंदर संसार भी उसको बहुत भयावह प्रतीत होने लगता है।
हम्म, हम्म। जी।
इसलिए सच तो यही है, जो अपने को बदलेंगे वही सुखी रहेंगे, जो दूसरों को बदलने की कोशिश करेंगे दूर दूर तक ये बदल जाए वो बदल जाए, वो बदलेंगे नहीं और व्यक्ति दुखी रहेगा।
बिल्कुल, मतलब अपने परिवर्तन से ही हम समाज और संसार को बदल सकते हैं।
सत्य तो ये है कि जो कुछ हम देखते हैं उसका गहरा इफेक्ट हमारे अंतर मन पर पड़ता है। बहुत ही सूक्ष्म ये सिद्धांत है। हम दूसरों में कंप्लेंट देखते हैं, दुर्गुण देखते हैं, उनके दोष देखते हैं, उनके शरीर को देखते हैं, ये काला है, इसकी आंखें कैसी, इसका मस्तक कैसा, ये देखते हैं, ये बहुत मोटी है, ये देखते हैं। इन सब चीज़ों का असर हम पे पड़ता है।
हम्म। जी।
इसलिए हमें सचमुच गुण देखने चाहिए, क्योंकि यदि अवगुणों पर हमारी दृष्टि जाती है तो उनका कुछ सूक्ष्म अंश हमारे अंदर गह-, ग्रहण हो जाता है।
आ जाए।
और ये बहुत बुरी चीज़ है, गंदगी दूसरे की रख लेते हैं हम उसको संवार के।
हम्म। हम्म। जी।
इसलिए गुणग्राही बनना, हर एक व्यक्ति में गुण है, और विशेष करके जहाँ नज़दीकी संबंध हैं, जहाँ मनुष्य एक दूसरे को रात दिन देखता है, वहाँ अवगुणी दृष्टि ज़्यादा जल्दी हो जाती है, क्योंकि वो नज़दीक हैं, रोज दिखता है, ये गुस्सा करता है, ये बुरा बोलता है, ये मुझे चिढ़ाता है, ये निगेटिव कमेंट्स करता है, ये मेरे अवगुण ही देखता रहता है, मुझे डोमिनेट करता है।
हम्म। हम्म। जी। <laughs> जी।
नज़दीकी संबंधों में गुण देखना, ये श्रेष्ठ विवेकशीलता भी है और ये थोड़ी मेहनत का काम भी है, क्योंकि दिखते नहीं हैं।
हाँ।
जब लड़ाई होने लगती है पति पत्नी की, तब तो उन्हें एक दूसरे ऐसे लगते हैं ये बिल्कुल बेगुना बैंगन है, इसमें कोई गुण नहीं है, सारे गुण मेरे में ही हैं।
<laughs> लता जी, लेकिन एक बात जो शायद मैंने देखी है, ऑब्जर्व किया है कि यदि हम दूसरों का गुण देख रहे होते हैं और वर्णन भी कर रहे होते हैं, तो कभी ना कभी कहीं ना कहीं वो वाली चीज़ वो व्यक्ति हमारे अंदर भी देखना शुरू कर देता है। मतलब एक अच्छी शुरुआत हो सकती है कि कमियों को ना देख करके कम से कम एक जो गुण उसके अंदर है वो उसे ही देखा जाए और दूसरों से बखान किया जाए। और होता यह है आजकल कि हम क- अ, अच्छाइयाँ ना देख के बुराइयों को देखते भी हैं और बखान ज़्यादा करते हैं, इसीलिए वही चीज़ हम हमारे पास भी रिटर्न होके आती है।
और संबंध भी बहुत विषैले हो जाते हैं।
जी जी।
तो ये सिद्धांत सभी याद रखेंगे कि जो हम दूसरों में देखेंगे वैसा ही दूसरे हम में भी देखेंगे।
हम्म हम्म,
हमारी दृष्टि गुणग्राही है तो दूसरों की दृष्टि भी हमारी तरफ गुणग्राही रहेगी, और हम सदा ही बुराई देखते हैं तो वो भी हमें बुराई देखेंगे।
जी जी। हाँ हाँ।
ये सूक्ष्म मनोविज्ञान है।
जी जी। मतलब आज अ, के एपिसोड से हम एक अ, सुंदर गुणग्राही चश्मा क्यों ना सभी को सौगात में भेंट कर दें।
बिल्कुल हमारे यहाँ बनता है तो सभी उसे मुफ्त में खरीद सकते हैं।
<laughs> जी जी, इससे जीवन उनका बड़ा सुखदायी हो जाएगा।
सुखदाई।
लता जी, अ, चलिए मेल हमारे पास वैसे ही आए हैं, एक मेल मैं वहाँ पहुँचा हूँ जहाँ आँखों की ही बात है। ये नितेश हैं भ्राता जी, ये कहते हैं omshanti, मेरी दोनों आँखों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है और बचपन से ही मेरी आइज़ खराब हैं, माइनस ट्वेल्व और माइनस फोर्टीन नंबर हैं दोनों में, तो कॉन्टेक्ट लेंस यूज़ करता हूँ। क्या इसमें कुछ सुधार की संभावना है? मैं क्या कुछ meditation की प्रैक्टिस कर सकता हूँ? कृपया मुझे कुछ सजेस्ट करें। अब इन स्थूल आँखों की बात है।
हाँ देखिए, हाँ आंखें नहीं तो जहान नहीं, और एक निरंतर कष्ट भी रह सकता है।
जी जी।
कभी आंखें दर्द भी करने लगेंगी, कभी खुजली भी होने लगेगी।
हम्म, जी जी।
पहले तो मैं एक स्थूल सी चीज़ बताऊं जो आयुर्वेदिक डॉक्टर विशेष रूप से जो भारत की एक प्राचीन पद्धति है, इससे भी आंखों में काफ़ी फ़ायदा होता है, मैंने भी किया है। भले क्योंकि इनकी आंखें काफ़ी कमज़ोर हैं, इन्हें छः मास करना पड़े तो भी अच्छा है।
जी जी।
सवेरे जैसे ही आंख खुले, मुंह धोए बिना जो लार होती है ना, उसको बासी लार कहते हैं, वो अंगुली से भरें और आंख में सुरमे की तरह लगा लें एक दो बार।
हम्म हम्म। मतलब काजल की तरह यहाँ ऐसे।
हाँ, और फिर दूसरी अंगुली से इसमें भरें और दूसरी आंख में लगा लें।
जी।
इनकी आंखें बहुत जलेंगी और दस मिनट तो खुलेंगी भी नहीं, ये परेशान ना हो, लाल भी हो सकती हैं, लेकिन ये पंद्रह मिनट आंखें बंद करके बैठे रहें तो वो जो लार है ये ये बहुत बड़ी मेडिसिन है।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म
हम भी जानते हैं बचपन में कहीं कट जाता था ना, माताएं ये लगवा, थूक लगाओ ये बासी, तो वो भरने लगता था।
हम्म हम्म। हम्म हम्म,
तो बहुत ही अच्छी चीज़ है ये, कहीं फुंसी फोड़े हो जाएं, दाग वाग हो जाएं, उनको मनुष्य को लगा लेना चाहिए।
जी। हम्म हम्म
लेकिन सवेरे बिना मुंह धोए उठते ही ये काम करना होता है।
हम्म,
एक तो ये, दूसरा है spiritual प्रैक्टिस इन चीज़ों की हम करें, और उसमें अगर इन्होंने योग सीखा हो तो आधा घंटा रोज तो ये स्वयं को योगदान दें अपनी आंखों के लिए खास, और एक विजन बनाएं एक बहुत अच्छी चीज़ होती है।
जी जी। हम्म।
आधा घंटा योग तो एक टाइम फिक्स करके सवेरे या शाम छः मास तक ही नहीं करना है, क्योंकि इनकी problem थोड़ी ज़्यादा बड़ी है।
जी। हम्म।
विजन एक बनाए कि मैं बिना चश्मे सब कुछ पढ़ रहा हूँ, दूर दूर तक का देख रहा हूँ। ये विजन भी इसमें आधा मिनट ही लगता है।
हम्म, हम्म।
ये विजन सोने से पहले और उठते ही ये बना सकते हैं, तो इस विजन का इफेक्ट भी बहुत अच्छा होगा। और तीसरी चीज़ है ब्रेन को और आँखों को एनर्जी देना। ब्रेन को एनर्जी देने की विधि हमारे दर्शक फिर से सभी सुन लें, क्योंकि ये मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है। एक अच्छे व्यक्ति को भी पाँच मिनट रोज अपने ब्रेन को एनर्जी देनी चाहिए, क्योंकि ब्रेन थकता है आजकल, थोड़ी बहुत उसमें टेंशन जैसी, स्ट्रेन जैसा होता ही रहता है, हर मनुष्य थकान फील करता है। तो दोनों हथेलियों को मलते हुए मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूँ, तीन बार याद करें और फिर एक मिनट के लिए अपने दोनों हाथ रख दें ऊपर, आंखें बंद कर लें बिल्कुल पीसफुली, जैसे हाथों से very pure and good energy is going to brain.
हम्म। जी।
एक मिनट ऐसा दस बार ये करेंगे। दूसरा, इन्हें आंखों को एनर्जी देनी है, इसके लिए दूसरा संकल्प करेंगे हाथ मलते हुए, मैं परम पवित्र आत्मा हूँ, तीन बार, और फिर थोड़ा सा मोड़ के हाथों को ऐसे रख लेंगे और फील करेंगे कि हाथों से ये प्योर एनर्जी आंखों को जा रही है, तो इससे जो नर्व्स हैं ब्रेन को और आंखों को जोड़ रहे हैं वो स्ट्रांग होंगी और इनकी ये समस्या दूर हो जाएगी।
हम्म। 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 हम्म।
छः मास तक ये बहुत ही केयरफुली रेगुलरली ये अभ्यास करें।
हम्म। बिल्कुल पता जी, और जैसे हम लोगों ने उस कहानी से शुरुआत की थी उसमें भी शायद आँख की ही बात थी। कई डॉक्टर्स ऐसा कहते हैं कि हरा हरा देखो, हरा हरा खाओ, तो इसका प्रभाव आंखों पे बहुत अच्छा पड़ेगा। अ, ये बात भी क्या सही सही है?
बिल्कुल, देखिए ये ऐसी सूक्ष्म फिलोसॉफी है, किसी को भी संपूर्ण रूप से ये ज्ञात नहीं कि ब्रेन में क्या-क्या है, तो इन चीज़ों का इफेक्ट पड़ता अवश्य है, बहुत अच्छा पड़ता है।
हम्म।
जैसे मैं एक छोटी सी बात बताऊं, चर्चा हो रही थी हमारी कहीं ब्रेन पर, तो किसी ने बहुत अच्छी बात कही कि एक स्टूडेंट जो मैथमेटिक्स में वीक था, उसको एक बहुत अच्छे व्यक्ति ने एक सजेशन दिया कि तुम म्यूजिक सुना करो और उसको एंजॉय किया करो, क्योंकि म्यूजिक और मैथमेटिक्स दोनों का एक ही केंद्र है ब्रेन में, दोनों एक ही जगह स्थित हैं, तो म्यूजिक सुनने से वो एक्टिवेट हो जाएगा और उसका इफेक्ट आएगा मैथमेटिक्स पर, तुम उसमें होशियार हो जाओगे।
हम्म। क्या ऐसा हो गया?
बिल नहीं, अभी तो उन्होंने शुरू किया होगा।
अच्छा, उन्होंने एक्सपेरिमेंट शुरू किया।
तो मतलब मैं ये कह रहा था कि ब्रेन की गति इतनी सूक्ष्म है, कहाँ क्या चीज़ कार्य कर रही है ये सब तो जान नहीं सकते, पर इससे ब्रेन अगर एफिशिएंट कर लिया जाए तो सब चीज़ें ठीक हो जाती हैं।
हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म। ऐसी कुछ हेरिडिटरी problem भी होती हैं आंखों से जुड़ी हुई, जिस किसी को कलर ब्लाइंडनेस है, कुछ कलर्स दिख रहे हैं, कुछ नहीं दिख रहे हैं, कि किसी को रात होने लगी, अंधेरा हुआ, कुछ दिखना बंद हो जाता है। तो क्या कौन सी पैथी वैसे आपके हिसाब से सबसे अच्छी हो सकती है?
देखिए योग, स्पिरिचुअलिटी ये सब तो करना ही है, लेकिन ये जो ऐसी problem है जो पूर्व से चली आ रही, दादा को भी था, फिर बाप को भी था, फिर इनको भी है, तो इसमें होम्योपैथी इनको ज़्यादा अच्छा काम करती हैं।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
बाकी आई ड्रॉप्स भी बहुत अच्छी आजकल आयुर्वेद वालों ने निकाली हैं, वो भी काफ़ी मदद करती हैं। जिस पैथी से भी लाभ हो वो कर लेना चाहिए।
हम्म।
मैं इस विचार का हूँ कि हर पैथी अपने में परफेक्ट नहीं है, कोई किसी फील्ड में परफेक्ट है, कोई किसी फील्ड में परफेक्ट है। अब एलोपैथी ने बहुत बड़े बड़े काम किए, लोग उसकी ग्लानि भी करते रहते हैं, लेकिन काम भी तो बहुत अच्छे किए।
जी। हम्म।
सर्जरी से कितना बिगड़ा हुआ केस भी ठीक हो जाता है। कई दवाइयाँ हैं, मनुष्य बिल्कुल चिल्ला रहा हो उसको शांत कर देते हैं इंजेक्शन लगा के। तो हर पैथी का अपना महत्व है, हमें सभी पैथीज को सम्मान देना चाहिए, क्योंकि सभी विद्वानों ने, आचार्यों ने उनकी इन्वेंशन की है और सभी पर बहुत अच्छे अच्छे शोध हुए हैं।
हम्म। हम्म।
कुछ चीज़ों में आयुर्वेद बहुत कारगर है, कुछ चीज़ों में होम्योपैथी, कुछ चीज़ों में नेचर क्योर और ये कलर थेरेपी और अल्टरनेटिव मेडिसिन्स के जो बहुत सारे प्रयोग। कुछ बड़ी बड़ी चीज़ हमने देखी एक्यूप्रेशर से ठीक हो जाती है।
हम्म।
अभी हम एक जगह गए थे, हमारी एक बहन को डॉक्टरों ने कह दिया था, उसको लंबर पेन था, कमर में नीचे पेन, कि भाई ऑपरेशन ही होगा, और एक दो ने कह दिया बिल्कुल ठीक नहीं होगी।
हम्म।
एक व्यक्ति जो सिंपल सा है, जो कप लगाकर वो थेरेपी देता है, उसने पंद्रह दिन में उस बहन को ठीक कर दिया बिना मेडिसिन, खर्च भी बहुत थोड़ा सा।
हम्म।
मुझे वहाँ ले गए थे पर मेरे पास इतना टाइम नहीं था।
जी, जी।
तो देखिए ये ऐसी चीज़ है, एक साधारण सी थेरेपी भी किसी बड़े रोग को ठीक कर सकती है। एक एलोपैथी बहुत बड़ी साइंस भी किसी छोटे रोग को कभी ठीक नहीं कर पाती।
जी।
अपने भाग्य की भी बात है, अपने पुण्य कर्मों की भी बात है, उचित समय की भी बात है, इसलिए जिस पैथी से फायदा हो उसे ले लेना चाहिए।
अब इतनी सारी पैथियाँ हैं भ्राता जी, आपने कहा कि चलो एक समय आता है या भाग्य साथ देता है तो तुरंत हमें वो फ़ायदा मिल जाता है, लेकिन अब इतनी पैथियाँ हैं तो व्यक्ति घूमते घूमते कि इसमें थोड़ा देख लूँ, वहाँ नहीं हुआ वहाँ जाऊँ, बड़ा लंबा समय चला जाता है और व्यक्ति बड़ा निराश हो जाता है।
देखिए, सबसे पहले तो मनुष्य अपने नज़दीकी डॉक्टर के पास जाएगा, चाहे वो आयुर्वेदिक है चाहे वो एलोपैथी है।
जी।
गरीब व्यक्ति है तो वो सोचेगा भाई कम खर्च जहाँ होता हो होम्योपैथी के पास जाएगा या नेचर क्योर वालों के पास जाएगा। ये तो सब करना ही पड़ता है, क्योंकि जब मनुष्य बीमार होता है और किसी का प्रियजन बीमार हो तो व्यक्ति चाहता है भाई कहीं भी जाना पड़े, अब इसको ठीक कराना चाहिए।
हम्म। जी, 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 जी। ठीक है भ्राता जी, हमारी भी एक कामना रहेगी कि नितेश जल्दी से जल्दी अच्छे हो जाएं, इनकी जो आँखें हैं दर्द होती हैं, तकलीफ़ होती हैं, वो दूर हो जाएं। भ्राता जी, हमारे पास एक आया है, अमन ने हमें हरियाणा से भेजा है पत्र। ये पत्र मैं रखना चाहूँगा आपके सामने। ये कहते हैं कि omshanti सूर्य भाई जी, मेरा नाम अमनदीप है और मैं पिछले तीन साल से ज्ञान में चल रहा हूँ। मेरा सवाल ये है कि मेरे जीवन का लक्ष्य है कि मैं जज बनूँ।
और मैं फ़िलहाल बीए कर रहा हूँ, इसके बाद एलएलबी करके जज के लिए अप्लाई करूँगा। मैंने सुना है कि अवचेतन मन से हम सभी तरह के काम कर सकते हैं। क्या अवचेतन मन से मैं अपना लक्ष्य प्राप्त कर सकता हूँ? अगर हाँ तो कैसे? मैं शुरुआत कहाँ से और कैसे करूँ ताकि मुझे पढ़ाई में भी रुकावट ना हो और मैं अपने लक्ष्य की ओर बढ़ता चलूँ? कृपया मार्गदर्शन करें। ये अमनदीप हैं ब्रदर जी।
बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये सभी लोगों के लिए है, युवकों के लिए है जो कुछ बनना चाहते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
एक तो अपना लक्ष्य बहुत क्लियर, जिसको विजन कहते हैं, बहुत क्लियर होनी चाहिए और एक ही हो तो बहुत अच्छा होगा।
हम्म।
ये नहीं आज मजिस्ट्रेट जज बनने की इच्छा है तो कल सोचे मैं तो प्रोफेसर बनूं, फिर सोचे नहीं मुझे तो ये काम कर लेना चाहिए, फलाने लोगों का ज़्यादा मान है, वो ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं। एक लक्ष्य पहली तो चीज़, तो इनको जज बनना है तो बस ये विजन भी वही बनाए उठते ही कि मैं जज की कुर्सी पर बैठा हूँ, वही ड्रेस पहनी हुई है, दोनों और दो वकील खड़े हैं और लोग खड़े हैं और मैं सुन रहा हूँ सबकी बात और मैं जज हूँ अब।
जी।
एक ये प्रैक्टिस, विजन, विजन बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है।
जी।
बाकी अब ये अपनी पढ़ाई पर बहुत अच्छा ध्यान दें, क्योंकि एलएलबी करने के बाद इनको फिर एग्ज़ाम देना होता है, कंपटीशन होता है, उसमें जो उस फील्ड के होशियार स्टूडेंट होते हैं उनका सिलेक्शन होता है।
हम्म, हम्म। जी।
तो अपनी ये टैलेंट्स को बढ़ाते चलें, उसमें विशेष रूप से निर्णय शक्ति। देखिए एक अच्छे जज के लिए परफेक्ट निर्णय शक्ति का होना परम आवश्यक है। साथ में वो अपनी इनर विजडम को बहुत बढ़ाता चले। झूठे केस भी बहुत आते हैं आजकल, वकील भी और सब गवाह भी ऐसे झूठे मिले रहते हैं कि वह सच को झूठ, झूठ को सच बनाने में देर नहीं करते। इसलिए इनकी अपनी विवेक शक्ति भी बहुत सुंदर हो। इसलिए अभी से इन्हें आधा घंटा सवेरे, आधा घंटा शाम Rajyoga Meditation करना चाहिए और सवेरे उठते ये प्रैक्टिस करनी चाहिए, मैं बहुत बुद्धिमान हूँ, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, मेरे पास डिवाइन विजडम है, मेरी निर्णय शक्ति परफेक्ट है। ये चार चीज़ें अभी से ये रोज अच्छी तरह सवेरे उठ के करें, पाँच पाँच बार करें और एंजॉय करें उस टाइम को। और ये भी इनके मन में खुशी और ईश्वरीय नशा और एक परम आनंद होना चाहिए कि मुझे जज बनना है और ठीक फैसले देने हैं, मुझे अन्याय के विरुद्ध खड़ा हो जाना है और मैं ऐसे अच्छे अच्छे काम करूँगा।
जी। हम्म।
तो अभी से जैसे ये एक सबकॉन्शियस माइंड को एक अच्छी प्रिपरेशन हो जाएगी, वो इनके कमांड्स को एक्सेप्ट कर लेगा और फिर उसकी मदद इसको उस फील्ड में सफल कराएगी।
जी। हम्म। कब ये फिक्स हो जाना चाहिए कि हाँ भाई अब यही फील्ड, क्योंकि ज़्यादातर ये देखा गया है अपने संगी साथियों को देख करके, अपॉर्चुनिटीज़ को देख के, कोई नया और फील्ड आ गया सामने, कुछ और एडवर्टाइजमेंट देख करके, तो व्यक्ति कई बार कंफ्यूज, खास करके यंगस्टर्स थोड़े से कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये बनूं, ये बनूं, ये बनूं। कब कर लेना चाहिए और कैसे फिर उसमें आगे बढ़ना चाहिए?
ये सत्य है, इसलिए हमारे, मैं तो कहता हूँ एजुकेशन में ही ऐसा कुछ एक सब्जेक्ट होना चाहिए कि भिन्न भिन्न फील्ड की अच्छी जानकारी सब बच्चों को मिल जाए, ऐसा कहीं है नहीं।
हम्म,
तो बहुत बच्चे ऐसे होते हैं जिन्हें आगे कौन कौन से फील्ड उनके लिए हैं वो पता नहीं है।
जी। हम्म,
अभी माँ बाप डॉक्टर हैं, बच्चा भी सोचता है मैं भी डॉक्टर बनूंगा, वो भी चाहते हैं डॉक्टर बने।
हम्म,
माँ बाप वकील हैं तो वो भी चाहते हैं मेरा बच्चा वकील बन जाए।
जी।
ये ऐसे ऐसे सब कुछ दिखाई दे रहा है। टीचर सोचता है मेरे बच्चे टीचर बन जाए, और किसी टीचर को अच्छी विजन है तो वो और भी सोचता है मेरा बच्चा इंजीनियर बने, ये करे।
हम्म,
तो लेकिन इसकी अगर हमारी एजुकेशन में एक सुंदर प्रावधान हो जाए दसवीं क्लास में ही, भाई ये ये फील्ड हैं, इस इसके लिए ये ये क्वालिफिकेशन है, तो बहुत ही अच्छा रहे, हर स्टूडेंट को बहुत अच्छी नॉलेज रहे। लेकिन बारहवीं में प्रवेश करते ही उन्हें इस चीज़ की अच्छी जानकारी अवश्य हो जानी चाहिए कि हमें आगे ग्रेजुएशन करना है, इंजीनियरिंग फील्ड में जाना है, मेडिकल फील्ड में जाना है, कॉमर्स है तो हमें सीए का एग्ज़ाम देना है या हमें एमबीए करना है, किस फील्ड में हमें जाना है, ये बारहवीं क्लास में यदि क्लियर हो जाता है और वहीं मनुष्य चाहे अपने फ्रेंड्स की या अपने माँ बाप की मदद से या जो उसके शुभचिंतक हो, अपना एक फील्ड निश्चित कर ले, ये बहुत ज़रूरी है।
हम्म, हम्म, जी।
क्योंकि मैं देखता हूँ कि बहुत सारे गांव से आने वाले बच्चे, उन्हें बेचारों कुछ पता नहीं होता कौन कौन से फील्ड उनके सामने हैं।
हम्म,
जो शहरों में हैं, जो अच्छे ना पढ़ना है, जो अच्छे परिवारों से हैं वो तो जानते हैं, अन्यथा ये सोचते हैं बच्चे पढ़ना है, नौकरी तो मिलती नहीं, चलो मिल जाएगी तो ठीक है, नहीं तो ये कर लेंगे वो कर लेंगे।
उनके लिए है कि बस पढ़ना है। जी। हम्म, हम्म,
तो बारहवीं क्लास में ये विजन क्लियर हो जाने चाहिए।
बिल्कुल। चलिए भ्राता जी, अ, अगले मेल की ओर मैं लिए चलता हूँ। ये हमारे पास भूमिका जी ने भेजा है भ्राता जी यूएसए से, और ये कहती हैं कि omshanti Suraj bhai ji, first I would like to mention that your program is really good and very helpful. आगे इन्होंने अपना क्वेश्चन लिखा है कि I am in Gyan since 2009 and since last 2 years practicing meditation regularly and also listening to murlis. I had really good experience when there was one initiative for service to the world. I have confusion on morning meditation. First I talk to Baba for little bit and then I start meditating for lots of things going in my routine life, like my daughter's education, my dad's diabetes, my sister's marriage, etc. I try to meditate for about an hour every day, but for some reason I am not seeing the results. Please help.
मनुष्य गलती ये कर रहा है कि पापा की डायबिटीज़ की भी चिंता इसको ही है, तो बहन या भाई की शादी की चिंता भी इसको ही है, अपनी बेटी की एजुकेशन की चिंता, तो सारा बोझ इसने अपने ऊपर ले लिया है।
जी। हाँ, बेटी की एजुकेशन भी। <laughs> जी। जी।
इस बोझ की ज़रूरत नहीं है।
हम्म,
इनको थोड़ा सा अपने को एकाग्र करके ज्ञान योग में परफेक्ट होने की ज़रूरत है।
जी।
देखिए ये सब तो शाखाएं हैं ना इस वृक्ष की, हम तने को मजबूत कर दें।
तो बीज से कनेक्शन जोड़ें, सर्वशक्तिवान से योग लगाएं, उसकी शक्तियां इन्हें मिलने लगेगी और वो शक्तियां सब फील्ड में आप ही काम करेगी। बाकी रही बात डायबिटीज़ की, उसके लिए बहुत सारी मेडिसिन्स हैं, पापा उसके लिए आप ही सब कुछ करेंगे, उनको भी उसकी चिंता है, वो बढ़े नहीं, मीठा ना खाएं। अब वो मीठा खाते रहें और ये उनकी चिंता करती रहे, तो <laughs> तो इससे तो कुछ बनेगा ही नहीं।
योग करती रहें। <laughs> जी।
रही बात बच्ची की एजुकेशन की, उस पर ध्यान देना है, नो problem, उस पर ध्यान देना चाहिए।
हम्म, हम्म। जी।
लेकिन सवेरे उठते केवल इतना पर्याप्त नहीं है कि बाबा से बातें की और फिर ये चिंतन शुरू कर दिया।
हम्म।
ये चिंतन ही गलत है। इस चिंतन को इनको पूरी तरह समर्पित करना होगा। और सवेरे चार से पाँच के समय को बस ये ऐसा समझ लें कि मुझे अपने में spiritual एनर्जी भरनी है, मुझे गॉडली ब्लेसिंग्स प्राप्त करनी है, मुझे उसके इंट्यूशंस लेने हैं, ये चिंता करें सवेरे, क्योंकि सवेरे की ये बहुत बड़ी खुराक इसको इन सब फील्ड में मदद करेगी। बाकी हर फील्ड के लिए स्वयं चिंतित होना ये जरूरत नहीं है, बल्कि चिंता करने से अच्छा होता है इन सबको गुड वाइब्रेशंस दें। चार से पौने पाँच तक योग कर लें और पौने पाँच से पाँच इनकी चिंता न करके एक एक को अच्छे वाइब्रेशंस दे दे पाँच पाँच मिनट, तो ये इनकी बहुत बड़ी मदद होगी। आजकल मनुष्य बहुत बड़ी गलती कर रहा है कि वो दूसरे को मदद तो नहीं करता, चिंता करता है। चिंता से निगेटिव एनर्जी उन लोगों की तरफ जाती है और उनकी वो प्रॉब्लम्स और बढ़ जाती हैं। अब ये ये भी सोचती होगी पापा को डायबिटीज है, बहुत ज़्यादा हो गई तो ये तो मर जाएंगे जल्दी, फिर हमारे परिवार का क्या होगा।
हम्म।
बिना मतलब का सोच इनको परेशान करता है।
जी।
नो, ये शांत में बैठे, डायबिटीज है यार, करोड़ों लोगों को है, मैं पापा को गुड वाइब्रेशंस देती हूँ ताकि उनकी डायबिटीज बढ़े नहीं, अंडर कंट्रोल रहे, और उन्हें भी कहूंगी कि पापा जरा मीठे का ध्यान रखना, तो बस इससे ठीक होगा।
<laughs> बिल्कुल, मतलब शायद ये यहाँ पे एक गलती हो रही है कि हम सीधा उठते ही शायद परमात्मा से omshanti करने के बाद हम ये सारी problem उनके सामने रखने लगते हैं कि प्रभु ये ये problem है, ये करने की ज़रूरत नहीं है।
उनके सामने रख देते हैं। इसकी जरूरत बिल्कुल नहीं।
जी।
हम ऐसा अभ्यास करेंगे कि ऊपर शिव बाबा है उसको विजुअलाइज करें, नीचे मैं आत्मा हूँ ये भी विजुअलाइज करें, और उसकी एनर्जी एक फाउंटेन के रूप में मेरे ऊपर आ रही है।
हम्म, हम्म। जी।
कोशिश करें अधिक से अधिक ये करने की, फिर उनसे मीठी मीठी बातें करें। वो हमारा गुड फ्रेंड है, वो हमारा परम पिता है, वो केवल समस्याओं को न रखें उनके सामने।
हम्म।
हाँ, तुम कितने अच्छे हो, हमने तुम्हें कितना समय से याद किया था, तुम जरूर भक्ति में हमारी बात सुनते होगे, हमने भी महसूस किया था कि तुम हमारी सुनते हो, अब तुम हमारे पास आ गए हो, अब तो तुम हमारे हो गए, हमारा और तुम्हारा साथ वाह कितना सुंदर है।
हम्म।
हाँ, ये साथ सदा ही चलता रहे, चारों युग में चले, हम और तुम साथ साथ हों। एंजॉयमेंट से भरें अपने मन को, इस तरह उससे बातें करके।
जी।
फिर भिन्न भिन्न तरह के अभ्यास योग के जो हम सिखाए हैं और हमारे सेवा केंद्रों पर भी सिखाया जाता है, वो सब करें।
जी। हम्म।
कभी पांच स्वरूपों के अभ्यास करें, फरिश्ते स्वरूप का अभ्यास करें, श्रेष्ठ स्वमान का अभ्यास करें, तो अपने उस समय को बहुत सुंदर व्यतीत करें। और देखेंगे अगर चार से पाँच का समय किसी का सुंदर व्यतीत होने लगे रोज, तो अनुभव ऐसा है बहुतों का कि ये समस्याएं रहती ही नहीं।
हम्म। जी। हाँ, हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल। मतलब एक बात जो आप हमेशा कहते हैं भ्राता जी, मुझे लगता है कि वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि अपनी मन की स्थिति को श्रेष्ठ बना लें तो सारी स्थितियाँ सहज और सरल हो जाती हैं। और शायद हम लोग अ, समस्याओं के बारे में सोच-सोच के शायद बहुत ज़्यादा इतने परेशान हो जाते हैं कि मन की स्थिति तो ख़त्म ही हो जाती है और परिस्थितियाँ ज्यों की त्यों बनी रहती हैं या बढ़ती चली जाती हैं।
बस ये लास्ट बात इस एपिसोड की मैं कहना चाहूँगा फिर से सभी को, स्वस्थिति को श्रेष्ठ बना लें तो परिस्थिति स्वतः ही बदल जाएंगी और स्वस्थिति श्रेष्ठ बनेगी योग अभ्यास से और अच्छे स्वमान के अभ्यास करने से और अपनी धारणाओं पे भी ध्यान देने से, पॉजिटिव होने से।
जी। हम्म।
लेकिन मनुष्य ये कर रहा है, इन सब बातों का चिंतन करते हुए परिस्थिति का चिंतन करके स्थिति बिगाड़ लेता है, रिवर्स कर देता है।
हम्म।
इसलिए जीवन में अनेक परिस्थितियां उसको आ घेरती हैं। तो मैं तो ये कहूँगा कि परिस्थितियों पे ध्यान न दें, उनसे कनेक्ट ही न करें, थोड़े समय के लिए उससे डिटैच हो जाएं।
हम्म।
जैसे रात हो गई, अंधेरा हो गया, अपना घर में रहते हैं, अपने जला लेते हैं सब लाइट्स, बाहर भी होते हैं तो लाइट्स रहती हैं, हम उसको एंजॉय करते हैं, हम अंधेरे से डिटैच हैं ना तब, क्योंकि हमें पता है अंधेरा रोज होता है और ये है।
जी। जी। हम्म, हम्म।
इसी तरह कुछ बातों से हम अपने को डिटैच रख के श्रेष्ठ स्थिति का निर्माण करें तो सब कुछ सुंदर हो जाएगा।
बिल्कुल, चलिए बहुत-बहुत शुक्रिया भ्राता जी। मुझे लगता है सार तो यही है जीवन का कि सचमुच अपनी स्थिति को जितनी अच्छी बनाएं, श्रेष्ठ बनाएं, सारी परिस्थितियां वैसे ही खत्म हो जाती हैं। आज के सुंदर प्रकाश के लिए भ्राता जी आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। मित्रों, अ, सचमुच स्थिति की बात, मन की स्थिति की बात आ रही है और जहाँ से हमने शुरुआत की थी ना, वही वाली बात आ जाती है कि आप कैसा चश्मा पहनते हैं, कैसा सोचते हैं, कैसा नज़रिया रखते हैं। वो कहते हैं ना, सोच को बदलो तो सब कुछ बदल जाएगा, नज़र को बदलो तो सारे नज़ारे बदल जाएंगे। और ये सचमुच बिल्कुल फैक्ट है कि हम, आप देखेंगे जैसे हम पहले भी सुनते आए हैं कि यदि, अ, तालाब में कीचड़ में कोई कीचड़ को देखता है और कोई कमल को देखता है, दो लोग हैं और दोनों अलग-अलग चीज़ें देख रहे हैं। कोई कहता है कितना गंदा कीचड़ है और कोई उसी में उस सुंदर कमल को देखता है कि कितना सुंदर कमल है। ठीक वैसे ही चांद में कोई दाग देखता है और कोई ये देखता है कि वाह चांद तो कितना सुंदर है। तो यही वाली बात है कि हम अपने अंदर जैसे होते हैं ना, वही चीज़ हमें बाहर भी दिखाई देती है। इसीलिए चश्मे वाली जो बात थी बहुत महत्वपूर्ण है। अपने लिए भी अच्छाई का चश्मा, दूसरों के लिए भी अच्छाई का चश्मा, परिस्थितियों के लिए भी अच्छाई का चश्मा हम यदि धारण कर लेते हैं तो सचमुच क्योंकि हम अच्छा अच्छा सोचेंगे, चूँकि हमारी मन की स्थिति बहुत सुंदर रहेगी, पॉजिटिव रहेगी, तो ये पॉजिटिव वाइब्रेशंस, ये अच्छे वाइब्रेशंस उस सिचुएशंस को भी ख़त्म कर देंगे, बदल देंगे और हमारा जीवन पूरी तरह से खुशहाल हो जाएगा। samadhan का लक्ष्य यही है, आपका जीवन खुशहाली से भरा हो, किसी प्रकार की आपको तकलीफ़ ना हो, और यदि तकलीफ़ें आती भी हैं तो बहुत सहज और सरल हो जाएं और आप जीवन का संपूर्ण आनंद लें। तो इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आज के लिए दीजिए इजाज़त कि आपका जीवन बहुत बहुत खुशहाल हो, आनंद से परिपूर्ण हो। कल पुनः आपसे मुलाकात होगी। नमस्कार।
धैर्य और दृढ़ मनोबल से कर दे तू पल भर में मुश्किलें आसान। कथनी समकरनी के पावन जल से स्वर्ग बन जाएगा सारा ये जहान, सारा ये जहान। कहता है ये samadhan, samadhan, samadhan.